What's up guys, welcome back to the video. So आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हम लोग SUMMER OF PAIN के बारे में। ये कह सकते हो sort of guide, but guide तो होगी नहीं क्योंकि मैं जो है फाइट अच्छे खासे सोलो नहीं कर पाया। एंड पहली बात तो मैंने फाइट जो है ठीक से रिकॉर्ड ही नहीं की, प्रैक्टिस रन में ही मैंने उसको डिफीट कर पाया। एंड आगे की स्टोरी, फाइट की स्टोरी ना बाद में मैं बताता हूँ आगे क्या होता है क्या नहीं, एंड मैं क्यों जो है इतने टाइम से वीडियो बना नहीं पाया। इसके बाद I guess अभी ट्वेंटी फोर आवर्स से भी कम टाइम बचा है ये क्या कहते हैं इवेंट ख़त्म होने में, फर्स्ट वीक ख़त्म होने में। सो, सबसे मेन बात जो मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि अभी जो जस्ट है मैंने जस्ट गेम जो है लॉगिन किया है एंड यहाँ पर इन लोगों का मैसेज आया है सो SUMMER OF PAIN के बारे में। तो सेकंड पैराग्राफ देखो कि each week, each week for nine weeks this summer we will be releasing an additional Summer of Pain. This quest is available to all summoners that have earned the title of Cavalier by completing Act 6 Chapter 1। मतलब कि ये पहली बात तो जो क्वेस्ट जब रिलीज़ हुई थी तब ये कोई भी, अ, जो है न्यूज़ आई नहीं थी कि कौन-कौन खेल सकता है कौन नहीं। सो अभी I guess quest जो है वो, अ, अनकलेक्टेड प्लेयर्स के लिए लॉक्ड है, वो लोग एंटर नहीं कर सकते जितना मेरे को पता है, तो उसके हिसाब से। And on top of that जो है कैवेलियर वाले सारे की सारी फाइट खेल सकते हैं, बट नीचे वाला पैराग्राफ ऐसा है स्टार्टिंग विद वीक फोर, मतलब चौथा वीक जब स्टार्ट होगा ना तब वो लोग एक स्पेशल ऑब्जेक्टिव करके जो है इंट्रोड्यूस करेंगे जो कि सिर्फ थ्रोन ब्रेकर टाइटल के लिए होगा। मतलब कि भले ही आप कैवेलियर हो, आप फाइट कर सकते हो, बट आप थ्रोन, अ, स्पेशल जो ऑब्जेक्टिव होगा वो उसको कंप्लीट नहीं कर पाओगे, कंप्लीट नहीं कर पाओगे जिसका मतलब कि आपको जो है सारे के सारे रिवॉर्ड्स नहीं मिलेंगे जो कि होंगे SUMMER OF PAIN के। एंड ये सारे रिवॉर्ड्स ना, एंड और ऑन टॉप ऑफ दैट यहाँ पर लास्ट में इन लोगों ने लिखा है last second paragraph, this means if that, uh, if a cavalier summoner completes each of the quest and earns the maximum number of points available from them, they will be able to, uh, able to obtain milestone hashtag 6। मतलब छः माइलस्टोन जो है, uh, छः माइलस्टोन तक जो है वो लोग कंप्लीट कर पाएंगे। जिसका मतलब कि अगर यहाँ पर हम, uh, सोलो इवेंट्स में जाए and on top of the Summer of Pain वाले रिवॉर्ड्स में जाए तो यहाँ पर ना सारे के सारे माइलस्टोन है। करंट माइलस्टोन आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने एक कंप्लीट कर लिया है, आ, फर्स्ट बॉस जो है मैंने डिफीट कर लिया है।
तो मेरे को एक पॉइंट मिला। ऐसा करके जो है नाइन बॉसेस हमको डिफीट करने हैं। एंड नाइन बॉसेस डिफीट करने के बाद जो सिक्स्थ वाला माइलस्टोन है वो हमको मिलेगा। अगर मतलब नौ के नौ वीक हम लोग जो उसको डिफीट कर दे सारे बॉसेस को तो सिक्स तक ही मिलेगा जो कैवेलियर होंगे वो लोग। बट जो लोग थ्रोन ब्रेकर है उनको जो है स्पेशल ऑब्जेक्टिव्स आएंगे। और ये एंड ये ऑब्जेक्टिव्स कहाँ पर दिखेंगे I guess जितना मेरे को ऐसा लगता है, देखो कोई भी चीज़ कंफर्म नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हो स्पेशल ऑब्जेक्टिव्स है, डेली ऑब्जेक्टिव्स है, वीकली ऑब्जेक्टिव्स है। तो सेम यहाँ पर जो है SUMMER OF PAIN के ऑब्जेक्टिव्स आगे। सपोज मान लो कि ये बॉस, कोई भी जो बॉस होगा उसको फोर स्टार से डिफीट करने का ट्राई करो, या तो फिर आ, कोई एक सेपरेट चैम्पियन जी ले जाओ, या तो कोई एक सेपरेट स्पेसिफिक चैम्पियन ले जाओ उससे डिफीट करो। तो एंड जैसे वो डिफीट कर लेते हैं तो वो ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो जाता है एंड उसी ऑब्जेक्टिव का जो है इन लोगों को एक और जो है पॉइंट मिलेगा। तो जब तक आप जो है थ्रोन ब्रेकर नहीं हो आप सारे के सारे जो माइलस्टोन के रिवॉर्ड्स है आप गेन नहीं कर सकते। एंड दूसरी एक और बात काफ़ी इंपॉर्टेंट वाली है कि ये जो रिवॉर्ड्स है ये सेवेंटी डेज़ के बाद ही मिलेंगे। मतलब आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने पॉइंट्स जो है वो कलेक्ट कर लिए है, ठीक है, एक पॉइंट तक हो चुका है, एक पॉइंट कलेक्ट कर लिया है। फाइव थाउजेंड सिक्स स्टार शार्ड्स मेरे कंफर्म्ड है। अब जैसे ही कल जो है आ, कल वेनसडे ही है, तो कल वेनसडे जब सेकंड फाइट जो है रिलीज़ होगी तो जैसे मैं डिफीट करूँगा उसको तो मेरे को जो है सेकंड पॉइंट मिलेगा एंड सेकंड माइलस्टोन मिलेगा जो कि होगी टेन थाउजेंड सिक्स स्टार शार्ड्स वाली। सो या मतलब ऐसे ही काम करेगा। माइलस्टोन अपने अलायंस क्वेस्ट के रिवॉर्ड्स कैसे कि पूरा का पूरा वीक ख़त्म होने के बाद जो है हमको रिवॉर्ड्स मिलते हैं, तो सेम प्रकार SUMMER OF PAIN में भी ऐसा ही होगा। एंड उसके बाद ना हम देखते हैं कि बॉस को मैंने कैसे डिफीट किया। एंड ये मैं बताऊँ, कोई भी एक मेरा परफेक्ट काउंटर नहीं था। मेरे पास जो है अवेलेबल थी she Hulk. And काफ़ी लोगों ने पता नहीं अपने ऑब्वियसली जो है दूसरे लोगों के बॉस डिफीट्स देखे होंगे एंड उसमें उन लोगों ने काफ़ी अच्छे से सोलो किया है। तो वहाँ पर ना क्वेक एक काफ़ी अच्छी से मदद कर रही है, बट क्वेक मैं लेके गया वो अनस्टॉपेबल मेरे को काफ़ी दिक्कत दे रहा था। एंड उसी के साथ साथ she Hulk से तो मैंने डिफीट ही किया है। एंड काफ़ी चैम्पियन काफ़ी लोगों ने जो है यहाँ पर सोर्सरर सुप्रीम भी जो है वो यूज़ की थी, बट देख सकते हो मेरे पास फाइव स्टार में अवेलेबल है नहीं, नहीं तो उसको मैं जो है रैंक अप करता। एंड she Hulk को मैं लिटरली जो है इसी फाइट की वजह से मैं उसको रैंक फाइव पे ले गया एंड वो रैंक फाइव पे थी नहीं। ऑन टॉप ऑफ that मैंने सुसाइड मास्टरीज लगा ली है, आप देख सकते हो। मैं मास्टरीज में भी जल्दी से जाके जो है दिखा दूँ। एंड बेसिकली एक ही फाइट के लिए मैंने जो है सुसाइड मास्टरी लगाई, आप देख सकते हो यहाँ पर। दूसरा कोई चेंज नहीं है, बाकी सब सेम ही है, डिफेंस एंड व्हील पावर तो है ही। एंड उसके बाद ना एक और काफ़ी लोगों को मदद किया, पता नहीं मतलब मैंने तो ट्राई ही नहीं किया क्योंकि मेरे को दूसरा कोई ऑप्शन अच्छा खासा दिख ही नहीं रहा था। एंड जो कि था हाइपीरियन, पता नहीं हाइपीरियन आपके लिए अच्छा होगा या नहीं, बट अगर हो तो डेफिनेटली उसका गाइड ज़रूर देख के जाना। मतलब ऐसा नहीं कि उसने बोला तो चलो भाई यूज़ कर लेते हैं, मेरे को जो एकदम सही लगा वो मैं यूज़ करूँगा। एंड यहाँ पर ना मैं ट्राई करूँगा कि ये यहाँ पर पहले मैं समझाऊँ कि फ़ाइट कैसे हुई थी एंड then मैं जाके एंटर करूँगा एंड आपको ट्राई करूँगा दिखाने का। And on top of that अगर मेरे से हो सका ना अच्छा खासा एक वीडियो बन सका तो प्री फाइट जो है मैं पहले से एक रिकॉर्डेड फाइट पर भी एक कमेंट्री जाके बता दूंगा, क्योंकि शायद हो सकता है मेरे ये वाले रन के बाद भी जो है एक अच्छा खासा रन हो जाए। एंड मैंने जो आ, क्या कहते हैं आ, अपना जो रन कंप्लीट किया था उसमें मैंने एक ही revive यूज़ किया था, बट वो एक revive कब यूज़ किया, जब वो 50% हेल्थ के नीचे आ गई थी तब। एंड मैंने काफ़ी सारे ट्राइज करने के बाद अच्छा खासा एक रन मिला जहाँ पर मैंने उसको 50% हेल्थ के नीचे लेके गया। एंड उसके बाद जो है मैंने छोटा सा जो है बूस्ट लगाया थोड़ा बहुत, जो कि था अटैक बूस्ट नहीं था, नॉर्मल अटैक बूस्ट नहीं था, एक हेल्थ एंड अटैक बूस्ट लगाया था और 15% हेल्थ बूस्ट वाला लगाया था। हेल्थ बूस्ट अगर लगाओ ना लगाओ आपके ऊपर डिपेंड करता है। सो, अगर मतलब मैं भी यही मैं भी मतलब ये कहना चाहता हूँ कि आपको अगर रिवाइव्स यूज़ करने हैं ना थोड़ा, तो थोड़ा समझ के यूज़ करो कि एटलीस्ट अगर 50% या तो फिर आप जो है 40% उसकी हेल्थ रिमूव कर सको, उसी के बाद रिवाइव्स यूज़ करो। ऐसा नहीं कि मतलब आपने 10% हेल्थ निकाली तो चलो भाई रिवाइव यूज़ कर लिया, ऐसा नहीं। मतलब अगर आप वो 10% ना गारंटीड है कि हर बार जैसे ही आप फाइट में एंटर करोगे आप उसको उसकी 10% तो गारंटीडली निकाल सकते हो, तो ठीक है, तो फिर आप जो है 5 रिवाइव्स में उसको गारंटीडली डिफीट कर सकते हो। बट रोग जो है वो काफ़ी बेकार है ये। एंड उसी के साथ साथ मैं नोड समझा देता हूँ। तो नोड है ब्रॉल की हर 10 सेकंड में आप दोनों के दोनों चैंपियन जो है अनस्टॉपेबल हो जाएंगे। मतलब आधे टाइम ना आप ना उसको अटैक कर पाओगे, ना ही आप अपने अटैक को रोक पाओगे, क्योंकि वो अगर अटैक करेगी तो काफ़ी सारा डैमेज करेगी। एंड वो कैसे डैमेज करेगी, ये इन्वेड वाला नोड है, थर्ड वाला, जो कि आप दोनों को ब्लॉक पेनिट्रेशन देता है, आपके दोनों के अटैक्स ब्लॉक के थ्रू काफ़ी ज़्यादा डैमेज करेंगे। And block penetration increases attack 300%, मतलब आप ज़्यादा डैमेज करोगे थ्रू ब्लॉक, तो ये काफ़ी दिक्कत है, एटलीस्ट हमारे लिए तो काफ़ी दिक्कत है। And on top of that है कनेटिक ट्रांसफर्स, मतलब आप ब्लॉक करने जाओगे तो उसको काफ़ी सारी पावर गेन मिलेगी 10% की। And on top of that अगर आप ब्लॉक 2 से 3 ब्लॉक हिट भी लेते हो आप ऑन the spot मर जाओगे। And on top of that है अग्रेसिव, वो काफ़ी सारी अग्रेसिवनेस दिखाएगी, बट इसका भी बताता हूँ अग्रेसिव। एंड then है पर्सनल स्पेस, मतलब काफ़ी अगर क्लोज रहते हो काफ़ी टाइम तक अग्रेसिव रह के उसके क्लोज रहते हो तो उसको फ्यूरीज मिलेगी हर हर 2 सेकेंड या फिर हर 3 सेकेंड। एंड लास्ट है अनब्लॉकेबल फिनाले, मतलब जैसे ही वो 25% हेल्थ के नीचे जाती है वो अनब्लॉकेबल हो जाएगी। सो, उस बात का हमें ध्यान रखना है। सो, फाइट इसमें ना एक्चुअली करनी कैसे है, तो इसमें एक्चुअली ना आपको स्टार्टिंग से जो है अग्रेसिव रहना पड़ेगा, आपको फाइट स्टार्ट ही लाइट अटैक से करनी है। एंड मैं अभी एंटर करूंगा तो जस्ट आपको दिखाऊंगा। एंड उसके साथ साथ जितना हो सके उतना अग्रेसिव रहना है, डैश बैक इंटरसेप्ट्स करने हैं। एंड जैसे ही वो खड़ी होती है आप आपको तुरंत ही जो है मारना जाना है, बट उसके साथ वही ध्यान में रखना होगा कि वो स्पेशल बार पर हो या नहीं। सो वो सारी चीज़ों की बात रखनी है। मैं फाइट में एंटर करता हूँ, फाइट खेल लेता हूँ एंड then फिर वापस जो है आपको एक्सप्लेन करूँगा, ट्राई करूँगा।
अरे कहना क्या चाहते हो?
So let's start this. And वो काफ़ी टाइम जो है आपके इंटरसेप्ट्स में नहीं खेलेगी। एंड uh, मेरे को देखो मैं ब्लॉक के थ्रू लिटरली काफ़ी सारा डैमेज कर रहा हूँ एंड उसका जो है अनस्टॉपेबल ट्रिगर होने वाला है। एंड ये काफ़ी दिक्कत देगा क्योंकि या देख सकते हो एक ही ब्लॉक डैमेज, दो ब्लॉक डैमेज, एट थाउजेंड जितनी हेल्थ निकाल चुके हैं। एंड ये मेरा जस्ट काफ़ी सारे ट्राई में से एक ट्राई है। एंड उसका जो है आपको स्पेशल अटैक पनिश करना है with heavy attack. And वो भी मतलब आप देख सकते हो लिटरली ये ट्राई भी काफ़ी गंदा था। सो मैं ट्राई करूँगा कि वापस जो है एंटर करूँ। एंड मैं लिटरली ना काफ़ी सारी बार एटलीस्ट जो है मैं पचास बार एंटर कर चुका हूँ वापस मरने के बाद। सो, आपको थोड़ी बहुत जो है कंटिन्यूसली अगर आप फाइट खेल रहे होगे ना तो आपको आइडिया आ जाएगी कि किस तरह से फाइट खेलनी है किस तरह से नहीं। बेसिक सी चीज़ है कि आपको जो है काफ़ी सारा अग्रेसिव रहना है। मेरे को जस्ट एक अच्छा खासा रन मिल जाए ना आपको दिखाने के लिए। अगर इसके बाद ये वीडियो ख़त्म हो जाती है, मतलब ख़त्म क्या मतलब यहाँ पर मैं रिकॉर्डिंग अगर स्टॉप कर दूँ एंड then pre recorded वाली वीडियो जो है इसके बाद मैं शायद डालूँगा, कंफर्म नहीं है बट ट्राई करूँगा। एंड यहाँ पर वो अग्रेसिव हो जाती है, बूम। <laughs> आई मीन आप देख ही सकते हो वो लिटरली काफ़ी अनप्रिडिक्टेबल है। बट समथिंग ऐसा ही कुछ करना है कि जैसे आप फाइट स्टार्ट करते हो तो आपको लाइट अटैक से स्टार्ट करनी है। एंड इससे होगा क्या कि आपको जो है काफ़ी अच्छा खासा क्या कहते हैं फाइट पे कंट्रोल रहेगा कि आप आप जो है उसको कंट्रोल कर पाओगे, ना कि वो आपको कंट्रोल करे। सो, पता नहीं अगर मैं आपको <laughs> दिखा पाऊँगा या नहीं। लिटरली जो है मैं दस से पचास बार मर रहा हूँ यहाँ पर। सो एंड ये दूसरी बार जो है एंड वो देखा वहाँ पर आ, वो लिटरली वहाँ पर जो है रुक गई। अगर वो अग्रेसिव है तो वो रुकी क्यों, मतलब यही चीज़ लिटरली बार बार जो है हो रही थी। I guess मेरे को जो है एक प्री रिकॉर्डेड फाइट ही जो है दिखानी पड़ेगी। सो, आपके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है कि आ, मेरे को जो है अच्छी खासी दो रिकॉर्डिंग मिली, दो नहीं मतलब एक रिकॉर्डिंग है जहाँ पर मैंने दो ट्राइज किए हैं एंड वो प्री रिकॉर्डेड है। एंड यहाँ पर मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ क्योंकि आगे का जो जितना भी सेक्शन था वो मैं लाइव बता रहा था। सो या एंड यहाँ पर ना आपको जैसे कि मैंने बताया मैंने अपने रन में एक revive यूज़ किया था जब वो भी तब जब मैंने उसको 46% के हेल्थ के पास आसपास में लेके गया था। And on top of that आप ये जो है मैं ट्राई करूँगा अपनी तरफ से पूरी कि आपको एटलीस्ट फाइट कैसे करनी है वो पता चले, भले मैं सोलो ना कर पाया हो, शायद आपको भी एक या दो रिवाइव्स में आप अगर उसको किल कर सको तो डेफिनेटली अच्छा है। And on top of that अगर आपको ऐसा लगे कि ये एक ट्राई किया आपने एंड आपको ऐसा लगे कि यार मैं इससे भी अच्छा कर सकता हूँ तो डेफिनेटली आप जो है बाहर निकल के वापस एक रीट्राई कर सकते हो, क्योंकि एक रीट्राई काफ़ी सस्ता पड़ेगा विदाउट स्पेंडिंग, मतलब यूनिट्स और revive स्पेंड किए बिना। एंड हो सके ना तो अगर revive स्पेंड करने की तैयारी हो ना तो पोशन स्पेंड मत करना, क्योंकि अगर आप एक या दो ब्लॉक हिट लोगे ना तो जो है आपकी हेल्थ काफ़ी सारी जा सकती है। या तो फिर अगर आप पोशन स्पेंड कर ही रहे हो तो उसको हंड्रेड परसेंट हेल्थ पर ले जाके ही जो है फाइट में जो है एंटर करना। सो, बिना वे टाइम वेस्ट किए जो है फाइट स्टार्ट करते हैं। एंड ये मेरे पास जो है दो फाइट्स है, एक के बाद एक ही जो है कंटिन्यूस रिकॉर्डिंग है। सो, यहाँ पर फाइट स्टार्ट कैसे करना है, नोट जो है मैंने जैसे ही आगे समझा दी है, तो नोट को सबसे पहले हमें काउंटर करना है एक जो है काफ़ी डिफिकल्ट है जो कि अनस्टॉपेबल। एंड फाइट स्टार्ट होते ही आप देखना यहाँ पर मैंने लाइट अटैक से स्टार्ट किया है एंड उससे होगा क्या कि मैं फाइट के कंट्रोल में ले रहा हूँ। एंड यहाँ पर आप देखो तीन हिट्स किए, डैश बैक, तीन हिट्स किए एंड वापस डैश बैक। तो इसको कहते हैं बैक डैश इंटरसेप्ट। एंड ये आपको दो टाइप के इंटरसेप्ट यहाँ पर करने पड़ेंगे, एक बैक डैश और एक जो है आ, क्या कहते हैं आ, अपना स्टैंड अप इंटरसेप्ट। तो यही स्लो मोशन जो है मैं आपको वापस दिखाऊंगा। एंड ये स्लो मोशन में आपको करना क्या है कि आपको जैसे ही लाइट अटैक से इंटरसेप्ट करो, देन डैश बैक करो, एक मीडियम अटैक, दो लाइट अटैक, डैश बैक, एक मीडियम अटैक, दो light attack, dash back, until जब तक कि वो जो है उसका पावर मीटर फिल नहीं हो जाता। जैसे उसका पावर मीटर फिल हो जाता है पीछे जाओ। एंड जैसे ही आपने यहाँ पर देखा उसका पावर मीटर फिल हो जाता है, मैं उसको जो है हैवी अटैक से काउंटर करता हूँ। एंड उससे होगा क्या कि स्लो डिबफ अप्लाई होगा, भले वो काफ़ी जल्दी से जो है उसको श्रग कर देती है, बट वो उससे स्लो डिबफ से होगा क्या कि आपको एटलीस्ट थोड़ा बहुत टाइम मिल जाएगा अनस्टॉपेबल को काउंटर करने के लिए। एंड उसके बाद ना वो यही चीज़ करने की, जैसे ही आप यहाँ पर मैं देखो वापस उसको नॉकडाउन करोगा एंड जैसे ही वो नॉकडाउन होती है तो दो चीज़ ध्यान में रखनी है कि उसकी पावर मीटर एकदम ज़ीरो होनी चाहिए, कोई भी पावर बार पे नहीं होनी चाहिए। अगर वो है, अगर कोई भी पावर बार पर नहीं है तो जस्ट आंखें बंद करके जो है घुस जाओ अंदर अटैक करने के लिए। दस में से नौ टाइम जो है वो आपको अटैक करने जाएगी एंड उससे होगा क्या कि आ, वो अटैक कर नहीं पाएगी आपको, बट आप जो है उसको इंटरसेप्ट कर पाओगे। एंड वही चीज़ को कहते हैं स्टैंड अप इंटरसेप्ट, मतलब वो खड़ी होने जाए तभी आप उसको बैंड बजा दो, उसको चांस ही मत दो कि एक्शन करने का। काफ़ी टाइम आप देखो कि यहाँ पर कि वो डैश बैक कर लेगी या तो फिर ब्लॉक पकड़ के खड़ी रहेगी। अगर ब्लॉक पकड़ के खड़ी रहती है तो आप चार ब्लॉक हिट करो एंड डैश बैक कर जाओ। एंड यहाँ पर थोड़ा बहुत दिक्कत हो सकता है कि अगर अगर वो ब्लॉक पकड़ के खड़ी रहे तो आपको पावर मीटर उसकी फील करनी है, कुछ भी करके उसकी पावर मीटर फील करनी है एंड वो प्रोसेस जो है वापस कंटिन्यू रखनी है। एंड यहाँ पर सेम चीज़ मैं कर रहा हूँ, उसका स्पेशल अटैक बेट कर रहा हूँ। जैसे ही बेट होता है मैं अपना डिस्टेंस बनाता हूँ एंड हैवी अटैक से काउंटर करता हूँ। एंड अगर आपको ऐसा लगे ना कि आपका और उसका बीच में डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा है, आपने ज़्यादा डैश बैक कर लिया, तो जस्ट एक लाइट अटैक थ्रो करो एंड उसके बाद जो है हैवी अटैक करो। एंड हैवी अटैक जो है अगर फर्स्ट वाला हिट जो है अगर कनेक्ट नहीं भी होता है तो सेकंड वाला गारंटीडली कनेक्ट हो जाएगा। एंड अभी ये सारी चीज़ें ना थोड़ी बहुत एडवांस हो जाती है, मतलब पैरी री पैरी तक तो ठीक था, इंटरसेप्ट लिटरली काफ़ी हार्ड है पैरी से एंड ये आपको ऐसे नहीं आएगा, प्रैक्टिस करनी ही पड़ेगी। एंड प्रैक्टिस जैसे कि मैंने बताया अग्रेसिव अपोनेंट्स के सामने ही करनी पड़ेगी। एंड ये वीडियो मतलब ये जो है बॉस को डिफीट करने के लिए लिटरली मैंने पचास से साठ बार जो है मैंने ट्राई किए थे एंड कंटिन्यूस में बैठ के ट्राई कर रहा था, क्योंकि अगर आप थोड़ा ट्राई करो एंड then break लो, थोड़ा ट्राई करो एंड then break लो, पता नहीं शायद एटलीस्ट मेरे लिए काम नहीं करता। अगर मैं कोई भी चीज़ ना ट्राई कर रहा हूँ डिफीट करने की तो थोड़ा मैं ना रिदम में आने की ट्राई करता हूँ कि चलो भाई मतलब उसकी और मेरी टाइमिंग जो है मैचअप करनी है ये वो। एंड मेरे पास ना काफ़ी अच्छे खासे चांसेस थे कि मैं कहीं पर जो है आ, क्या कहते हैं रिवाइव यूज़ कर सकूँ, एटलीस्ट दो से तीन रिवाइव यूज़ कर सकूँ। बट मेरे को ऐसा लग रहा था कि मैं डेफिनेटली एटलीस्ट थर्टी से फोर्टी परसेंट के आसपास जो है मैं हेल्थ उसकी लेके आ सकता हूँ। एंड सेम चीज़ यहाँ पर एक और दूसरा ट्राई मैंने लाइट अटैक से इंटरसेप्ट किया एंड then fight start होते ही डैश बैक इंटरसेप्ट, उसका स्पेशल वन जो है मैं यहाँ पर पनिश करूँगा एंड उसको पावर नहीं होगी तो मैं जाओ वापस जो है उसको स्टैंड अप इंटरसेप्ट करूँगा एंड वापस सेम रिपीट करना है। एंड उसके बाद एक और जो एक वहाँ पर नोट था यहाँ पर इसके ऊपर जो कि अनब्लॉकेबल फिनाले, जैसे ही वो 25% हेल्थ पर जाती है तो वो अनब्लॉकेबल हो जाएगी। बट अगर आप ये वाली मेथड कर रहे हो ना तो आपको पैरी करने की ज़रूरत ही नहीं है। अनब्लॉकेबल कब मतलब मतलब प्रॉब्लम होती है जब आप पैरी करने के लिए जाते हो तब। बट यहाँ पर पैरी करने जाओगे लिटरली आपकी दो से तीन पैरी में डेथ हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर अनब्लॉकेबल का कोई प्रॉब्लम ही नहीं आता, जस्ट यही चीज़ जो है आपको रिट्राई करनी पड़ेगी। एंड कभी-कभी ऐसा होता है कि आ, आपने ट्राई किया, आपने उसको अच्छा खासा फोर्टी से थर्टी परसेंट हेल्थ तक जो है आप उसको डिफीट कर पाए, तो उसके बाद क्या, तो कोई दिक्कत की बात नहीं, सेम चीज़ वही प्रोसेस बाद में यूज़ करनी है आपको। आपने रिवाइव यूज़ किया, थोड़ा बहुत जो है हेल्थ पोशंस लगाए एंड रिंस एंड रिपीट ही करना है। जैसा फर्स्ट वाले पार्ट में किया हंड्रेड परसेंट हेल्थ पर थी, सेम चीज़ वापस ही करनी है। मतलब आपको लाइट अटैक से इंटरसेप्ट करना है, फाइट स्टार्ट होते ही। एंड ये थोड़ा बहुत ना प्रैक्टिस करके ते, करते करते आ जाएगा। पहले फाइट में जैसे कि मैंने लाइव रिकॉर्डिंग में बता रहा था, लिटरली तीन बार मैं एंटर किया एंड तीनों बार में जो है मर गया, लिटरली वो मेरे को कोऑपरेट नहीं कर रही थी। बट जैसे ही मैंने आ, आ, अपनी रिकॉर्डिंग जो है वॉइस ओवर बंद कर दिया एंड सिर्फ रिकॉर्डिंग कर रहा था, तब आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी खासी मेरे को एटलीस्ट दिखाने लायक जो है रिकॉर्डिंग मिल सकी। तो <laughs> या ये थी मेरी प्री रिकॉर्डिंग वीडियो एंड इस वाले मंथ का, इस वाले वीक का बॉस। एंड अगर आपको ना मेरी आ, वो वाली रिकॉर्डिंग भी देखनी है जहाँ पर मैं लिटरली जाके जो है मर जाता हूँ, तो एटलीस्ट मैं ट्राई करूँगा कि आ, जो है एक से दो मिनट की वीडियो रखूँ जस्ट इसके बाद। पता नहीं, मतलब श्योर नहीं हूँ, बट मैं ट्राई करूँगा कि रखो। सो या गाइस, इतना सा था ये वीडियो। एंड अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना एंड अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। टिल then मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
वॉल के पास क्या बकचोदी हो रही है मेरे को समझ में नहीं आ रहा है यार।
मारो हमको मारो हमको ज़िंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है।